कर वेल्बडी वेल्कम टो एंपर ट्रेशनर में हो सुराप ठाकुर और आज के अप्टिडूट सीरीज के सेशन में आप सुभी का स्वागत है हो सकता है कि आप लोगों ने इसके पहले के सारे के सारे वीडियो देखें और अगर नहीं भी देखें कोई दिक्रती बात निए इस वीडियो के ठीक नीच हम लोगों ने सारे के सारे लिंक्स दे रखें आप हो सकता है ये वीडियो को यूट्यूब में देख रहे होंगे फेस्बूक में देख रहे होंगे इंस्टाग्राम में देख रहे होंगे यूट्यूब चैनल MBA ट्राइन स्वरप ठाकुर पर जाके आप और बहुत सारे वीडियों से फायदा ले सकते हैं जब वीडियों हम रेकॉर्ड करें अक्टोबर 2018 है और इस्पेशली यह उन सारे के सारे इस साल या अगले साल MBA के इंडिया के जितने भी MBA के इंटरेंस एक्जाम जिसमें अप्टिटूड आता है अप्टिटूड ते खलक की MBA के सारे इंटरेंस एक्जाम समें आता है चाहे वो CAT, IIM होगा, ZAT, IFT, MAT, CMAT, NMAT, MHCD जो भी एक्जाम हो इसके अलावा जितने भी job oriented exams है चाहे वो railway, banking, SSC, FCAT, campus कुछ भी हो including आज का जो वीडियो है वो GRI, GMAT क्लीव उतना ही important है तो बढ़िया से समझेगा और ध्यान से सुनते जाईगा यह रामाराज का सवाल देखे एक exam में एक बार कुशन है था 1, plus 4, plus 9, plus 16, plus 25 and so on इस तरह से अगर आप इनको line से लिखते हैं तो पूछा गया था 100th digit कौन सा होगा तो आप से यह चीज़ पूछा गया था मेरे ख्यास तो काफी अच्छा कोशन है इसलिए अच्छा कोशन भी है क्योंकि आपको इस सवाल का जवाब देने के लिए squares पता होना चाहिए ठीक है? वैसे मैं आपको एक बार दता हूँ competitive exam के हिसाब से चाहे Kelsey allowed हो चाहे ना हो, 1 से लेकि 100 तक का square याद रहना कोई खराब चीज़ ने है तो अगर आपने नहीं किया तो कर लीजेगा एक बार तो आप बिलीब नहीं करेंगे cat के exam में सिर्फ ये पूचाता ऐसा कौन सा double digit number है इसका square करेंगे तो सामने के दो डिजिट सेम आते है पीछे के दो डिजिट सेम आते है ऐसा एक ही number है double digit का 1 से 100 की विचेए तर इस only one such number and that is 88 88 का आप square करेंगे तो एंसर आता है double seven double four अगर आप इसको लिखे होंगे note में लिख लीजेगा इसे और अगर आप इसे लिखेंगे तो सांत में एक और लिख लीजेगा 38 का square एक ही ऐसा number है जो triplet देता है triple four तो यहाँ पर एक triplet देता है 38 भी important है one से hundred के बीच में one important number okay let's come back to this तो यहाँ पर साम लोग देखेंगे squares एक बात आई यह से कितने squares आपको single digit number देंगे तो squares हो आएंगे one से लेके three तक के agree करते हैं ऐसे तीन numbers है तो one से three तक के ऐसे तीन numbers है हर एक स्क्वार में single digit आएगा तो कुल मिला के कितने digits हुए कुल मिला के जो digits होंगे वो होंगे zero three correct है इसके बाद four से लेके nine four से लेके nine मतलब देखें four, five, six, seven, eight और एक nine तो छे numbers हर एक number का square करेंगे आप देखेंगे तो double double digits मतलब यह 6 numbers और हर एक number के पास double digit तो six into two 12 अग्री करते हैं तो 12 digits यह लोग carry कर रहे अब इसके बाद आप notice करेंगे तो 10 10 से लेके 21 तक 21 का square कितना होता 441 sorry 31 तक 31 का square कितना होता 961 961 तक 32 का square से 1024 होता है मैं जानकारी के लिए लिख देता हूँ 31 का square होगे 961 32 का square होगे 1024 1024 31 के square तक के यहां तक आप जाएंगे तो आपको कैसे numbers मिलेंगे जो square करने से triple digit देते हैं कैसे triple digit दे रहे 1 का 10 का आप square करोगे तो 100 31 का square करोगे 961 कुल मिलाके ऐसे कितने numbers होगे 22 numbers होगे अगरी करते हैं आप ऐसे 22 numbers होगे 10 से लेके 31 including 10 तो अगर टोटल 22 numbers और हर एक number का square करने से triple digit मतलब 66 digits होगे अब आप खुद से देखिए इसके बाद 32 से आप square करेंगे तो अगर आप थोड़ा चेक करना चाहे तो 99 का square वैसे तो 9801 होता है 4 digit number होता है आप इसके बाद 100 का square करेंगे तो 100 और 00 पाँच डिजिट यहाँ पहेंगे तो बहुत दूर तक है 99 तक है बहुत दूर तक है 32 से लेके 99 तक आप जाएंगे तो 4 digit number आपको मिलेगा बहुत सारे numbers है तो अगर आप इनको देखेंगे तो देखी क्या हो गया 66 plus 12 plus 3 तो यह हो गया 60, 70, 76, 79, 81 तो हमारे 81 digits यहाँ पर आचुके है अगरी करते है आप से पूछा कि 100th digit बताईए तो अगर हम से पूछा कि 100th digit बताईए तो यह 100th digit minus this 81 digits खतम यह कितने हो गए 19 more digits are required अब आप बताईए 32,99 बहुत बड़े margin अपने पास ठीक बात नहीं है तो अब जितने भी numbers आएँगे हर एक numbers 32 का square करेंगे 1024, 33 का square करेंगे 1089, 34 का square करेंगे 116, 1156, 35 का square करेंगे 1225, मतलब इस तरह से 44 digits आता चले जा रहे है तो हर एक number के पास 4 digits यह हो गया 19 digits X is equal to 19 divided by 4 तो यह आपके आगा 4 numbers और यहाँ पे आगा 3 digits और बजगे क्या मतलब समझ पाया आप इसका इसका मतलब सर मैं तो यह समझ पाया कि यहाँ से जितने भी ऐसे numbers है 31 के बाद 32, 33, 34 यह सारे के सारे numbers मतलब हमने लिखा 1 का square 1 2 का square देखिएगा 4 9, 16, 25 और हम लोग इस तरह से आगी गए 30 का square होगे 900 30 का square होगे 900 900 है 31 का square होगे 961 यहाँ तक ठीक है यह जो हम लोगों ने लिखा था यह थे these 81 digits अब इसके बाद देखिएगा असली मज़े की चीज़ आईगी देखिए 32 का square 32 का square क्या होता है 1024 हमको ऐसे 4 numbers चाहिए 4 numbers कौन कौन से आपको clearly समझ मैं है इसलिए मैं हम लिख 32 33 34 35 32 का square करेंगे आप 1024 1, 0, 2, 4 33 का आप square करेंगे 10, 8, 9 34 का आप square करेंगे 11, 56 35 का आप square करेंगे 12, 25 तो देखिए आप कितना बड़ी है लोग arrange होंगे 1024 यह रहे 4 digits आपको कितने 4 numbers आएंगे जो solar digit करेंगे 1024 10, 8, 9 यह देखिए आप 33 का square आगे इसके लब आप आप देखिएंगे 11, 54 का square चेक करेंगे 12, 25 के बाद 12, 96 हमें क्या बोला किया 3rd digit तो यह देखिए 3rd digit कौन सा है भाई 3rd digit यह रहा 9 है 3rd digit इसकी जुरूत नहीं है तो यह आगे 1, 2, 9, 6 6 की आउशकता नहीं है इसका answer क्या हुआ 9 मेरे खेल आपको समझ में आगे होगा तो यह बहुत आसान क्यूशन है और यह काफी बार भी लेटली पूछा गया एक्जाम में ध्यान रखिएगा में ही तरफ से इस क्यूशन को स्टार लगा दीजेगा 2015 के बाद ही काफी बार यह अलगले एक्जाम से पूछा गया अगर आप यह चीज समझ गये तो मुझे कॉमेंट बॉक्स में बताएगा और फिर दो कुशन तो मेरा पूछना बनता है तो आप मुझे बताएगा 50th डिजिट की वैल्यू की आएगी और आप मुझे बताएगा 200th डिजिट की वैल्यू की आएगी तो यह दोनों की दोनों कुशन का एंसर आप मुझे कॉमेंट बॉक्स में लिखके बताएगे अगर सारे के सारे जो नेचरल नंबर से उनका हर में स्क्वार्स लाइन से लिखते चले जाएगा तो 50th डिजिट की आएगा और 100 डिजिट की आएगा पर भी देखे होंगे यूट्यूब में फेस्बुक में इंस्टाग्राम में जहां पर भी आप एक बार यूट्यूब की चनल ना हमारे अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ लाइक कर सकते हैं अगर आपको चैनल अच्छा लगए तो आप सब्सक्राइब कर सकतें अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकतें थैंक्यू फॉर एटाइम मैं सौरब ठाकूर आप लोगों से दा लेता हूँ नेक्स्ट ताइम फिर से मिलते हैं भावा एरुबड़ी टेक क्या